भारतीय लोकमत राष्ट्रवादी पार्टी द्वारा पत्र परिषद का आयोजन किया गया था। इस दौरान पार्टी द्वारा मांग की गई है कि शहर में कोरोना मरीज को अस्पताल में बेड नहीं मिल रहे, जिसको देखते हुए शहर के स्कूल, मंगल कार्यालय, कॉलेज आदि को लेकर वेंटिलेटर, ऑक्सीजन एवं बेड का इंतजाम कर उपयोग में लेना चाहिए। सरकार से हमारी पार्टी मांग करती है कि अस्पताल की कमी को देखते हुए जितने भी स्कूल, कॉलेज, मंगल कार्यालय आदि को अपने कब्जे में लेकर वेंटिलेटर, ऑक्सीजन एवं बेड का इंतजाम करके आम जनता को मदद पहुंचाए। हमारी पार्टी यह मांग करती है कि वैक्सीन 18 वर्ष से 45 वर्ष की उम्र वाले के लिए भी जल्द उपलब्ध कराया जाए।
कोरोना रूपी जो महामारी है, जिससे आज पूरा विश्व लड़ रहा है, लेकिन काफ़ी दुख के साथ कहना पड़ रहा है कि nagpur के साथ संपूर्ण महाराष्ट्र में सरकार द्वारा कोई उचित कदम नहीं उठाया गया। आज अलग-अलग क्षेत्रों से हमारे पार्टी के सम्मानित सदस्यों के माध्यम से यह पता चल रहा है कि अनेक लोगों ने सरकार के गलत रवैये के कारण अपनी जान गंवा दी। महाराष्ट्र जैसा संपन्न राज्य होने के बावजूद भी लोगों को पर्याप्त सुविधा मुहैया नहीं होने के कारण लोग परेशान हैं। आज आप हिंगना चले जाइए या किसी भी सरकारी हॉस्पिटल में चले जाइए, जगह पे इनके कर्मचारी नहीं मिलते हैं। हम लोग खुद कल रात में हमारे मित्र का कोरोना पॉजिटिव से देहांत हुआ, वृंदावन जी जो रविंद्र जी रहते थे, जिनको पहले ये बताया गया कि आपका कोरोना पॉजिटिव है, फिर बाद में कुछ दिन बाद कहा कि नेगेटिव है, फिर बाद में कहा कि लंग्स में इन्फेक्शन हुआ, एक्सपायर कर गए।
कोरोना काल को एक वर्ष से ऊपर हो गया है, लेकिन व्यापारियों के लिए किसी भी तरह का कोई पैकेज सरकार के द्वारा नहीं दिया गया। इसके लिए हमारी पार्टी यह मांग करती है कि हर एक व्यापारी के ऊपर लगाई गई पाबंदियां हटाई जाए एवं राहत पैकेज का ऐलान किया जाए। अभी 5 राज्यों में विधानसभा के चुनाव हो रहे हैं और अधिकांश रैली में लाखों की भीड़ जुट रही है, लेकिन इन राज्यों में एक भी कोरोना पॉजिटिव केस नहीं आ रहा है और महाराष्ट्र में अभी किसी भी तरह का कोई चुनाव नहीं हो रहा है। फिर भी पूरे भारत में कोरोना के आंकड़े का 50% कोरोना पॉजिटिव महाराष्ट्र में ही दिखाई दे रहा है। ये चिंता का विषय है और इस पर विचार करने की जरूरत है। राज्य और पूरे देश में बढ़ती हुई बेरोजगारी से सरकार निपटने में असफल रही है। दोनों सरकारों का सिर्फ एक दूसरे पर आरोप प्रत्यारोप लगाकर अपना पल्ला झाड़ने की कोशिश की जा रही है, जबकि दोनों सरकार को इसका जवाब देना चाहिए। बढ़ती हुई महंगाई एवं भ्रष्टाचार और सरकारी कार्यालयों की लापरवाही से जनता परेशान है। इस पर भी सरकार को विचार करने की जरूरत है। सरकार द्वारा अगर लॉकडाउन लगाया जा रहा है तो साथ ही साथ बिजली बिल एवं मासिक किस्त पर भी उचित विचार किया जाए। अगर सरकार हमारी मांगे नहीं मानती है तो हमारी पार्टी समूचे देश में लोकतांत्रिक तरीके से आंदोलन करने के लिए बाध्य रहेगी।
ऐसा पार्टी के अध्यक्ष पंकज कुमार शर्मा इनके द्वारा कहा गया है। कैमरा पर्सन राजकुमार मोहट के साथ क्षितिजा देशमुख की रिपोर्ट।